नमस्कार, hello and welcome to the Legal Observer. मेरा नाम है Manoj Rastogi और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आज मुहर्रम है, देश की अदालतों में तो आज छुट्टी थी, लेकिन दिल्ली में, दिल्ली हाई कोर्ट में अरविंद केजरीवाल जो कि इस समय जेल में बंद हैं, दो लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। एक राजनीतिक लड़ाई तो आप सब जानते ही हैं, दूसरी उनकी लड़ाई में वे जो छुपी हुई लड़ाई है वो है देश के कानून के दुरुपयोग की। देश के कानून के दुरुपयोग की, नाजायज इस्तेमाल की एजेंसियों के, वो लड़ाई भी अरविंद केजरीवाल लड़ रहे हैं। जैसा हमने पहले भी आपको कहा था कि अरविंद केजरीवाल कानून इंसाफ का एक ऐसा सवाल बन चुके हैं जिनसे बहुत सारे लोगों का जो नाजायज जब उनका शोषण होता है, जब उन्हें कानून अदालत के दुरुपयोग के जरिए हुकूमत या उनके विपक्षी या ताकतें, चूँकि ताकतवर लोग ये कर सकते हैं, इंसाफ और कानून से खेल कर उनको अपने हिसाब से तरोड़ मरोड़ कर अपनी मनमर्जी के लिए इस्तेमाल करने का काम कौन कर सकता है? आम आदमी की तो <laughs> हैसियत ही नहीं है, सपना भी नहीं देख सकता। तो ये तो ताकतें कर सकती हैं, ताकतें जिनके पास पैसे की ताकत हो, ताकतें जिनके पास रसूख की ताकत हो, ताकत जिनके पास सियासी पॉलिटिकल ताकत हो, और हुकूमत वही है। तो आज अरविंद केजरीवाल की दरख्वास्त पर, अर्जी पर, एप्लीकेशन पर दिल्ली हाई कोर्ट खुला, विशेष तौर पर खुला। ये अच्छी बात है कि अदालतें ऐसा भी करती हैं। जस्टिस नीना बंसल कृष्णा जो इस मामले में सिंगल बेंच देख रही थी, उनके सामने सीबीआई के मामले में अरविंद केजरीवाल की जो गिरफ्तारी है वो और बेल, इसी मामले में दोनों को चुनौती दी उन्होंने कि गिरफ्तारी अवैध है, जैसे ईडी में दी थी वैसे ही सीबीआई में भी दी है, और बेल के लिए। तो ये दोनों एप्लीकेशन उनके सामने थी, जस्टिस नीना बंसल कृष्णा के सामने, अभिषेक मनु सिंघवी और जो उनके सहयोगी वकील हैं जो इस मामले में उनको सहयोग कर रहे हैं, अरविंद केजरीवाल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो सारे लोग। उधर सीबीआई की तरफ से डीपी सिंह साहब थे और ज़बरदस्त बहस हुई, बात निकली, यहाँ तक निकली कि पाकिस्तान, इमरान खान वो भी आ गया बीच में, बताएंगे वीडियो में आपको कैसे आ गया। और ये भी निकली कि क्या इंडिविजुअल फ्रीडम, व्यक्ति की स्वतंत्र-, स्वतंत्रता, व्यक्ति की जो गरिमा है, जिसका उल्लेख संविधान के आर्टिकल 21, 23 में किया गया है, 21 और 23 दोनों में किया गया है, जो गिरफ्तारियों के लिए मापदंड है, व्यक्ति को किन परिस्थितियों में गिरफ्तार करना चाहिए, क्या उसके अधिकार हैं, सूचना देनी चाहिए, उनको बताना चाहिए, नहीं बताना चाहिए, वो सारी बातें उसमें लिखी हैं। और आर्टिकल 23 में जैसा लिखा है कि उसकी जो गरिमा है, उसके जो अधिकार हैं, मानवाधिकार हैं, उसकी जो इंडिविजुअल फ्रीडम की वैल्यू है जिसको संविधान सुनिश्चित करता है, उनका किस तरीके से इस मामले में खुलेआम, मतलब खुलेआम उल्लंघन हुआ, जैसा, अ, अभिषेक मनु सिंघवी जी ने अपनी दलील में, अपनी बहस में, अपनी पैरवी में धज्जियां उड़ा दी उन्होंने सीबीआई की। और judge साहिबा को उन्होंने मजबूत तरीके से बताया कि क्या क्या ये महत्वपूर्ण है मामला, कितना ज़रूरी है ये। केवल राजनीतिक चश्मे से इसको नहीं देखा जा सकता, इसको देखना जैसा हम हमेशा कहते आ रहे हैं इस दृष्टि से ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये नज़ीर बन जाएगी, अगर ये प्रेसिडेंट बन जाएगा तो सब पर लागू होगा, इसलिए ज़रूरी है। राजनीतिक लड़ाई लड़िए आप, आप ईवीएम से लड़िए, बैलेट पेपर से लड़िए, आप दूसरे तरीके से लड़िए, लेकिन कानून का बेजा इस्तेमाल कहीं भी जायज़ नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि उससे जो देश के तमाम दूसरे लोग हैं उनकी भी, उनके भी जो अधिकार हैं वो भी उससे वॉयलेट होते हैं, वंचित होते हैं लोग उससे। इसलिए ये बहस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना कि अभिषेक मनु सिंघवी ने क्या-क्या बातें कही और क्या-क्या इस मामले में हुआ। judge साहिबा ने सारी बातें सुन ली, दोनों की दलीलें सुनी और उन्होंने अपना फैसला सुरक्षित रखा है। उनतीस तारीख उन्होंने मांगी है, क्योंकि उन्होंने कहा कि भाई फैसला लिखने के लिए समय चाहिए। जुडिशरी कितना ज़्यादा कंजेस्टेड है सोचिए आप, कितना ज़्यादा मुश्किल है जुडिशरी के साथ। छुट्टी के दिन जब हम ये अखबार में खबर पढ़ते हैं ना कि आ, हमारे जो अवतार पुरुष हैं नॉन बायोलॉजिकल, उनके जो सलाहकार साहब हैं जो बताते हैं कि छुट्टियां बहुत लेते हैं साहब, तो उन्हें देखना चाहिए कि किस तरह का काम का बोझ है। बहरहाल वापिस आते हैं अरविंद केजरीवाल के इस मामले पर। अभिषेक मनु सिंघवी ने जो दलीलें दी वो सुनना जानना आप सबके लिए बहुत ज़रूरी है। उन्होंने जो मोटी मोटी बातें कही, उन्होंने कहा कि देखिए ये सीबीआई की जो गिरफ्तारी है ये इंश्योरेंस अरेस्ट है, इस पर बड़ी आपत्ति थी। इंश्योरेंस अरेस्ट क्या है ये भी समझाएंगे आपको। टीपी सिंह साहब को बड़ी आपत्ति थी, तो सिंघवी साहब ने कहा कि इंश्योरेंस अरेस्ट इसलिए क्योंकि हुकूमत, सरकार जो भी है वो नहीं चाहती कि अरविंद केजरीवाल बाहर आए, जो भी वजह है उसकी, उनकी जो भी डर है उनकी, क्योंकि वो एक ऐसा कांटा अरविंद केजरीवाल बन चुके हैं जो सियासत को कैसे मंजूर होगा, हुकूमत को कैसे मंजूर होगा। तो इसलिए उन्होंने बताया कि जब आप ऑलरेडी ईडी के मामले में हिरासत में थे तो जांच हो सकती थी। उन्होंने बोला हमारी विनती भी थी, हमारा रिक्वेस्ट था कि साहब मेरी जांच कर ली जाए, मैं तो ऑलरेडी हिरासत में हूँ, लेकिन मुझे नहीं बताया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुझे पहले इंटरिम दी, राहत दी जो चुनाव प्रचार के लिए उनको मिली थी। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अभी जो चार पाँच दिन पहले बारह जुलाई की बात है जिसका जिक्र वो कर रहे थे, उसका उन्होंने कहा कि जिसमें उन्होंने अनकंडीशनल मुझे इंटरिम रिलीज दे दी कि जब तक केस चलेगा तब तक आप उस पर रिहा हैं, शर्तें उसकी तय कर दी ईडी के मामले में। और ट्रायल कोर्ट का उन्होंने जिक्र किया कि ट्रायल कोर्ट से भी मुझे मिल गई, वहाँ से तो पूरी रेगुलर बेल मिल गई, लेकिन उसको फिर हाई कोर्ट ने रोक दिया जिसको हमने चुनौती दी है और वो मामला सुप्रीम कोर्ट में आएगा। तो उन्होंने कहा कि तीन तीन ऑर्डर मेरे पक्ष में है और मैं कोई आतंकवादी हूँ क्या, मैं दिल्ली का निर्वाचित मुख्यमंत्री हूँ, और जो ट्रिपल टेस्ट की बात की जाती है अक्सर कि तीन जो कसौटियां हैं, बोले वो तो हमने पूरी कर दी। जब हमको अंतरिम राहत मिली थी चुनाव प्रचार के लिए तो हमने दो जून को सरेंडर करके वो भी स्पष्ट कर दिया कि हमसे ना भागने का खतरा है, ना किसी तरह का जो भी हमारे ऊपर कंडीशन लगाई गई थी कि आप ऑफिस में नहीं जाएंगे, आप भावों को सेंसिटाइज करने का या प्रभावित करने का काम नहीं करेंगे, आप कोई जो भी कंडीशन थी, बोले उसको सबको कंप्लाई किया। तो उसके बाद ट्रिपल टेस्ट का तो सवाल ही खत्म हो जाता है। बाकी उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी क्यों की गई, सीबीआई से जो मंजूरी ली गई उस आवेदन का उन्होंने विशेष तौर पर जिक्र किया। उन्होंने कहा कि उसमें कहीं ये नहीं लिखा है कि कौन सी धारा में की जा रही है, क्यों की जा रही है, क्या वजह है, कुछ नहीं। उसमें सिर्फ ये लिखा है कि मुझे दोबारा गिरफ्तार करने का, यानी अरविंद केजरीवाल को अनुमति दी जाए। तो उन्होंने कहा जो अरविंद, जो अभिषेक मनु सिंघवी के शब्द थे कि ट्रायल कोर्ट के judge को इसको फेंक देना चाहिए था इस आवेदन को, क्योंकि ये कानून का मखौल उड़ाता है, इन दोनों संवैधानिक धाराओं का उन्होंने उल्लेख करते हुए। और ये उन्होंने कहा कि ऑनर्स अदालत के ऊपर डल गया कि ट्रायल कोर्ट के गलत आदेश के जरिए वो आवेदन जो गलत है संवैधानिक है वो वैध मन बन गया, लीगल हो गया वो, क्योंकि उसने अदालत ने उसको कह दिया कि जाओ गिरफ्तार कर लो। अदालत को पूछना चाहिए था, इंटरवीन करना चाहिए था। उन्होंने justice Khanna, justice Sanjiv Khanna supreme court के और दीपांकर दत्ता के जो बारह जुलाई को पैंसठ पेज का उन्होंने जो आदेश दिया है, जिसको पढ़ना चाहिए, जिसकी भी कानून में दिलचस्पी है, आसान है, कोई ऐसा मुश्किल नहीं है, आप समझ सकते हैं, पढ़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं, और भी पोर्टल्स पे उपलब्ध है, तो आप देख सकते हैं जो जो चीज़ें उन्होंने कही हैं। उन्होंने कहा है कि इंट्रोगेशन की आपको ज़रूरत है, पूछताछ की आपको ज़रूरत है, तो वो गिरफ्तारी का आधार नहीं हो सकता, गिरफ्तारी की दलील नहीं हो सकती। ये ये कहना काफ़ी नहीं है कि साहब मुझे पूछना था। और बल्कि आगे उन्होंने तो कहा कि अभिषेक मनु सिंघवी ने कि मैडम अब हाई कोर्ट, my lord, अगर अरविंद केजरीवाल एक मिनट के लिए कहते हैं कि मैं जवाब नहीं देता, चलिए सीबीआई ने पूछा कि भाई बताइए क्या हुआ था, क्या मामला है, और अरविंद कह, कहते हैं कि मैं जवाब नहीं देता, मैं नहीं दूंगा जवाब, गो टू हेल। ये भी उन्होंने कहा कि एक्सट्रीमली अभियुक्त ये कहता है, अरविंद केजरीवाल को हटा देते हैं एक मिनट के लिए, मान लीजिए आप पर मामला है, मुझ पर मामला है, मुझे सीबीआई गिरफ्तार करना चाहती है या सीबीआई मुझसे पूछताछ करना चाहती है किसी मामले में, और मैं ये कहता हूँ कि नहीं साहब मैं नहीं बताऊंगा, जो करना है कर लो, गो टू हेल, नहीं बताऊंगा। तो उन्होंने कहा कि क्या माय लॉर्ड ये बताइए, क्या संविधान के अंदर जो प्रावधान है उसके आधार पर कि क्या ये गिरफ्तारी का आधार बन सकता है कि आरोपी ने कॉपरेट नहीं किया, क्योंकि चूंकि आरोपी आपके हिसाब से, आपके मुताबिक, आपके तरीके से वो कन्फेशन नहीं कर रहा है, वो बात नहीं कबूल कर रहा है जो आप सुनना चाहते हैं या जो आप चाहते हैं कि वो कर ले, तो क्या उसी आधार पर आप गिरफ्तारी कर लेंगे? आपके पास सबूत नहीं है, लेकिन केवल इस आधार पर आप गिरफ्तारी कर लेंगे कि साहब वो कॉपरेट नहीं कर रहा है।
वो बता नहीं रहा है, ये मान नहीं रहा है। तो ये बहुत बड़ा सवाल है जो अभिषेक मनु सिंघवी ने आज की दलील में, आज की बहस में, आज की पैरवी में सामने रखा, जिसे जानना जरूरी है, क्योंकि पता ही नहीं है लोगों को। यहाँ तो अगर सीबीआई आ जाए, पुलिस ही आ जाए, तो आदमी तो पब्लिक परसेप्शन में तो लोग ये मानने लगते हैं अरे कुछ तो किया होगा भैया, ऐसे थोड़ी पुलिस आ जाएगी, कोई तो बात होगी, सौ रुपए का नहीं किया होगा, चलो एक रुपए का तो किया ही होगा, कुछ तो किया होगा, बिना किए तो नहीं हो सकता। ये चूंकि जो एक पब्लिक में सामाजिक बनी हुई है ना, पुलिस के बारे में, पूछताछ के बारे में, एजेंसीज के बारे में, परसेप्शन वहां से ड्राइव होता है, जनमत वहां से बनता है, और उसी का तो सारा खेल है, वही तो चाहिए था। तो ये अभिषेक मनु सिंघवी ने बात की। फिर उन्होंने बोला कि पांच तारीखें आपको बताना बहुत ज़रूरी है मैडम, जिन पर आपको ध्यान देना चाहिए। और वो तारीखें इस बात से जुड़ी हैं कि जो केस कब दर्ज हुआ, कब नोटिस आया, कब गिरफ्तारी हुई, कब रिलीज़ हुआ। जैसे ही ईडी के मामले से रिलीज़ का आदेश पारित हुआ निचली अदालत से, तो पहले तो हाई कोर्ट ने अगले दिन उस पर वो दे दिया, फिर जब ये आगे जाएंगे सुप्रीम कोर्ट तो वहाँ से आदेश मिलना था, तो पहले ही तय कर लिया गया कि वहाँ से होगा, अगर रिलीफ मिल जाएगा, जो कि मिल ही गया बाद में, तो पहले गिरफ्तार कर लेंगे ताकि stand by stop gap arrangement. इसी को अभिषेक मनु सिंघवी ने इंश्योरेंस अरेस्ट का नाम दिया कि बोले ये योजना थी, क्योंकि कोई चाहता है, सीबीआई नहीं, वो कह रहे सीबीआई नहीं, वो करे कोई। अब इशारा तो उनका किसकी तरफ है आप सब जानते हैं, हम और आप जानते हैं। उनका इशारा मोदी, अमित शाह, भाजपा सरकार, प्रधानमंत्री, केंद्रीय नेतृत्व, हुकूमत, हुकूमत तो वही है ना आज की तारीख में, जो राजाओं की तरह बिहेव करना चाहती है, सुल्तानों की तरह, शहंशाह की तरह, जिसका मानना माई वे या हाईवे, और जिसकी परतें खुलती जा रही हैं लगातार। वो जो सबका साथ सबका विकास का नारा था, वो आज उनके जो पश्चिम बंगाल के नेता हैं कुणाल घोष, देखिए उन्होंने बता दिया कि नहीं नहीं, कोई सबका साथ सबका विकास नहीं, जो हमारे साथ उसके साथ हम हैं, जो हमारे साथ नहीं है उसका विनाश, यहाँ तक पहुँच गए वो। तो वो जो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के थे ना, तो आज वो गलती से उन्होंने खाने वाले दांत दिखा दिए। बाकी उत्तर प्रदेश में जो चल रहा है, योगी वर्सेस केशव प्रसाद मौर्य, पाठक, ये वो उठा पटक या पाठक जो भी कहिए, वो आप सब देख ही रहे हैं। तो परतें खुलती जा रही हैं, तो वो सब चीज़ें हो रही हैं। तो वापस आते हैं हम आज की इस बहस के बारे में, जिसमें उन्होंने जो तारीखें बताई, उन्होंने बताया कि साहब देखिए, ये जो जिन पांच तारीखों का उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने कहा कि कि 17 अगस्त 2022 में एफआईआर जो हुई उसमें अरविंद केजरीवाल का नाम नहीं है। उसके बाद 14 मार्च 2023 को केजरीवाल साहब को, जो सीएम सीएम थे दिल्ली के, उनको सम्मन भेजा गया और वो सम्मन पे आए। तो उसके बाद लगभग, मतलब आप समझिए तकरीबन एक साल, कोई 240-45 दिन के बीच का वक्त है जो उन्होंने कोट किया कि लेस देन अ ईयर। उन्होंने कहा कि इस, इस दौरान सीबीआई ने कोई ज़रूरत नहीं समझी पूछताछ की, कुछ भी कोई पूछताछ नहीं हुई।
ठीक है। उसके बाद 21 मार्च को यानी 2024 में जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो गया, चुनाव सिर पे है, चुनाव संहिता शुरू जारी हो गई, तब 21 मार्च को ईडी ने, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार किया और अरविंद केजरीवाल जी को न्यायिक जुडिशियल कस्टडी मिल गई और इसी बीच सीबीआई ने कस्टडी की मांग की। ठीक है, तो उन्होंने कहा कि अब कॉमन सेंस है ये कि भाई इस समय गिरफ्तारी की जरूरत ही नहीं है, जब आदमी ऑलरेडी कस्टडी में है ईडी की तो आप पूछताछ कर लो। उसके बाद ट्रायल कोर्ट से 20 जून को रेगुलर बेल मिल गई उनको। ठीक है, जैसे ही रेगुलर बेल मिली तो सीबीआई एक्टिव हो गई। 26 जून से सीबीआई पूरे उसमें आ गई हरकत में और उससे में वो कस्टडी और वो सारी चीज़ें। तो बेसिकली उन्होंने बताया कि ये पूरा डिज़ाइन था। अगर मामला इतना ही वो ज़रूरी था सीबीआई के लिए तो पूरे लगभग आठ नौ महीने आप उसको समझ लीजिए, उस समय सीबीआई ने तो कोई वो नहीं किया, कोई कोशिश नहीं की। ईडी का तो मामला चल रहा था, ईडी तो सम्मन भेज रही थी, सीबीआई क्या कर रही थी? और जब ये हिरासत में थे तब क्या हुआ जुडिशियल कस्टडी, तब तो पूछा नहीं। क्यों? क्योंकि ये वेट कर रहे थे कि अगर इससे छूटेंगे तो हम, इसीलिए उन्होंने इमरान खान का जो जिक्र किया वो इसी संदर्भ में किया कि हम सबने देखा पड़ोसी देश में इमरान खान को जो वहाँ प्रधानमंत्री थे कितने मामले लादे गए, फिर उनको जमानत मिलती है। जब उनको जमानत मिल जाती है तो उनको एक नए मामले में अब उन पर मेगा वो केस चलाया जाएगा, फिर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता कि बाहर ना आ सके। तो उन्होंने कहा कि ये हमें गर्व है, हमें प्राउड है, जो उनके शब्द थे कि ये हिंदुस्तान में ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या हम हिंदुस्तान में ऐसा होने देने जा रहे देना चाहते हैं? ये उनका अदालत के सामने एक तसव्वुर था जो उन्होंने पेश किया, उदाहरण एक सिमिली उन्होंने पेश की कि क्या हम पाकिस्तान की तरह होने जा रहे हैं जहाँ पुलिस स्टेट है, जहाँ जो कुछ भी है पुलिस, कानून, मिलिट्री, सब कुछ, बाकी मानवाधिकार, जितनी भी बातें हमारे संविधान में लिखी हैं वो सब कुछ सिर्फ। तो ये बात उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण वहाँ रखी और उन्होंने कहा कि 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट से ईडी के मामले में अंतरिम जमानत मिल जाती है और उसके बाद इसीलिए सीबीआई पहुंचता है, क्योंकि हथकंडा यही था कि किसी भी तरीके से सलाखों के पीछे केजरीवाल ने बाहर ना आ सके। ये पूरा का पूरा मामला उन्होंने रखा और उन्होंने जो मौलिक अधिकार की बात की कि जो कानून और संविधान द्वारा स्थापित परंपरा है, प्रक्रिया है, प्रेसिडेंट है, उसको तो फॉलो करना पड़ेगा ना, उसकी अवहेलना कैसे बर्दाश्त करेगी अदालत। तो उन्होंने कहा कि आप तो खुद ट्रायल कोर्ट रह चुकी हैं, जो जज साहिबा है नीना बंसल कृष्णा, उनको उन्होंने कहा कि माय लॉर्ड आप तो खुद ट्रायल कोर्ट का हिस्सा रह चुकी हैं, तो आपको तो सारी चीज़ें पता है कि ट्रायल कोर्ट को क्यों नहीं हम एम्पावर करें, क्यों हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को बर्डन करें। देश में जो पूरी बहस चल रही है, देश में जो पूरी बात चल रही है, तो ट्रायल कोर्ट अगर आगे बढ़ के, उनका इशारा न्याय बंधु जी वाले वाले जजमेंट के ऊपर था और उन्होंने इसी बात को उठाने की कोशिश की कि अगर जांच एजेंसियां प्रक्रिया का दुरुपयोग करती हैं, उनको दिए गए अधिकार का उल्लंघन करती हैं तो फिर ये ट्रायल कोर्ट की या जो भी संबंधित अदालत है उसकी जिम्मेदारी हो जाती है वो रिव्यू करें, जिसका जिक्र संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता जी ने अपने उस जजमेंट में भी किया है कि जो रीजन टू अरेस्ट वो देना पड़ेगा, व्यक्ति को सूचना देनी पड़ेगी, तमाम सारी बातें जो हम पहले भी कह चुके हैं, तो उसी का उन्होंने आज उसी की पुनरावृत्ति, उसी को उन्होंने दोहराया, रिपीट किया उन्होंने और बताया उनको कि जो सीबीआई की कार्रवाई है वो आर्टिकल 21 का खुला खुला उल्लंघन है पूरी तरीके से। तो डीबी सिंह साहब ने कहा कि देखिए केजरीवाल साहब पब्लिक सर्वेंट हैं, निर्वाचित प्रतिनिधि हैं, उनसे पूछताछ के लिए जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है उसके तहत पूछताछ के लिए भी जरूरत होती है, अनुमति लेनी पड़ती है न्यायालय से, माननीय न्यायालय से। तो हमने सीबीआई ने वो सारे प्रोटोकॉल का पालन किया, केंद्रीय जांच एजेंसी ने कोई अतिक्रमण नहीं किया, जो भी आरोप हम पर लगाए जा रहे हैं वो गलत हैं, जो आरोपियों को छोड़ने की बात कही जा रही है तो वो परिस्थितियाँ वैसी थी इसलिए उनको छोड़ा गया या उनको रिहा किया गया या उन पर आगे कार्रवाई नहीं हुई, जिनको या गिरफ्तार नहीं किया गया तो गिरफ्तारी का जो ज़रूरत का मापदंड है उसी के आधार पर किया गया। जब केजरीवाल जी के बारे में सबूत मिल गए, जिसका जिक्र ईडी भी कर चुकी है, जिसका तो उन्होंने बताया कि साहब हमें मालूम चला कि ये ये चीज़ें आई हैं, तो इसके तहत ऐसी चीज़ें हैं हमारे पास जिनसे उनकी संलिप्तता साबित होती है, तो फिर हमने उनके गिरफ्तारी का या उनके उसके लिए वो क्या हमें मंगुटा रेड्डी का उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने तेईस अप्रैल में जो भी अनुमति मांगने की बात थी कि जब उन्होंने बयान दिया, जिस बयान में उन्होंने कहा कि हमें उसके बाद ही जिस बयान में मंगुटा रेड्डी ने कहा कि केजरीवाल साहब ने मिलने के लिए कहा था वगैरह वगैरह पॉलिसी में, वो उन्होंने उसका हवाला देते हुए ये बात कहा कि हमारा जो तरीका है, प्रोसीजर है, उसके तहत ही हमने किया। अदालत ने जो लेकिन कमेंट किया, अदालत ने कहा कि देखिए ये बात ठीक है कि पहली बार जो अंतरिम राहत सुप्रीम कोर्ट से मिली वो चुनाव प्रचार के लिए थी, वो ठीक है, लेकिन जो दूसरी बार उनको मिली वो तो मेरिट पे है, यानी कि जो भी कॉम्पिटेंट कोर्ट थी, संबंधित न्यायालय था, उसने उसमें मेरिट पाई तभी मिली। और सुप्रीम कोर्ट, जिसका जिक्र बार बार अभिषेक मनु सिंघवी जी ने भी किया कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ईडी के मामले में ये पाया कि उनकी स्वतंत्रता का हनन हो रहा है और ईडी पीएमएलए के जो गिरफ्तारी के और बेल को लेकर के जो 19 ए और 45 ए की बात चल रही है पूरी बहस में, जिसकी पूरी व्याख्या के लिए उन्होंने लार्जर बेंच को रिकमेंड किया, लेकिन उसमें जो टिप्पणियां की हैं वो अपने आप में उल्लेखनीय है, तो उसका उन्होंने जिक्र किया कि वो तो मेरिट पे मिली है, तो उसको उसको कैसे कह सकते हैं, उसका जवाब दीजिए। ये अदालत ने भी पूछा सीबीआई से, तो सिंह साहब ने उसको डाल दिया हाई कोर्ट के ऊपर के देखिए साहब वो जो सुधीर कुमार जैन की जो थी उन्होंने पूरा डिटेल्ड में उसका जजमेंट दिया है, उसको बताया है, और इसीलिए सेकंड बार जो उनको मिली थी रेगुलर बेल उसको रोक दिया गया था। तो अब नीना बंसल जी ने उनसे कहा, कृष्णा जी ने, कि भाई आप 41 और 41 ए पर आप बात करो, उसके उस पर जवाब दीजिए। तो दिया उन्होंने कि सीबीआई को अधिकार है कि सिर्फ संदेह के आधार पर भी, सस्पिशन के आधार पर भी कि उसे शक है, उसकी बिना पर भी वो गिरफ्तारी कर सकती है। और अदालत ने पूछा कि भाई बात ये नहीं हो रही कि आप गिरफ्तारी नहीं कर सकते हैं, इसको कोई नहीं चैलेंज कर रहा है, बात ये हो रही है कि आपके पास 9-10 महीने से ज़्यादा का समय था, तो आप मार्च से लेके जून तक इंतजार क्यों कर रहे थे, तब तक क्या कर रहे थे, कहाँ बैठे हुए थे? ये जो टाइमिंग पे सवाल खड़ा कर रहे हैं उस उसका जवाब क्या है आपके पास? वो सीबीआई के जो वकील हैं डीपी सिंह जी, उन्होंने ये भी कहा कि देखिए जो केजरीवाल की जमानत का मसला है सीबीआई वाले मामले में, इस पर ट्रायल कोर्ट में पहले बहस होनी चाहिए, क्योंकि ट्रायल कोर्ट को सारी चीज़ों की जानकारी है, वहाँ आरोप पत्र वगैरह गए हैं, वो सारे तथ्यों से परिचित हैं। ये वहाँ नहीं गए, ये हाई कोर्ट आ गए। ये याद होगा आपको, ये टिप्पणी पहले भी हाई कोर्ट कर चुका है केजरीवाल के मामले में। जब सिंघवी साहब गए थे तो सिंघवी साहब ने कानून का हवाला दिया था कि कानून के अंदर हमारे पास इस बात का अधिकार है कि हम सीधे यहाँ आएँ अपनी ग्रीवियंस के रिड्रेसल के लिए, ना कि हम ट्रायल कोर्ट जाएँ। और उन्होंने ये बात पिछली बार भी उठी थी, तो आज वो भी सीबीआई ने भी ये बात उठाई और उनका इशारा यही था, उनका जो प्रयास था कि ये अदालत ये कह दे कि आप जाइए वहाँ ट्रायल कोर्ट के पास जाए, और उसी को वो बताना चाह रहे थे कि ट्रायल कोर्ट में चार जो आरोप पत्र हैं, चार्जशीट हैं, वो लंबित पड़ी हैं और वहीं पर बहस होनी चाहिए थी, यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। और इस पर भी उन्होंने कोशिश की अदालत को कन्विंस करने की। अब कितनी अदालत कन्विंस हुई है ये तो उनतीस तारीख को ही पता चलेगा जब इस मामले की अगली सुनवाई होगी। जो रिजर्व उन्होंने रखा है ऑर्डर मैडम ने, हाई कोर्ट ने, उसका वो जाहिर करेंगी या सुनवाई करेंगी, उस पर फैसला करेंगी। तो मोटी बात जो सारी सुनवाई के दौरान रही, जिसका जिक्र हम कर चुके हैं कि महत्वपूर्ण ये है, अभिषेक मनु सिंघवी ने यह स्थापित कर दिया कि मुख्य मुद्दा तो गिरफ्तारी की आवश्यकता ही है कि गिरफ्तारी की ज़रूरत है या नहीं, और फिर उसके बाद अगर है या जो भी है तो फिर उसमें उनको बेल, उनको जो राहत मिलनी चाहिए, जिसकी दलील उन्होंने दी कि ऑलरेडी तीन आदेश उनके पक्ष में हैं। तो अब बात मोटे तौर पे तो हो चुकी है, तो प्रक्रियारत है, नहीं तो फिर सुप्रीम कोर्ट तो है ही। तो उनतीस तारीख को देखते हैं क्या होता है। ज़्यादा संभावना इसी बात की है कि जो सुप्रीम कोर्ट कोशिश कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट जो संकेत लगातार दे रहा है बेल के मामले में, और जो इंडिविजुअल लिबर्टी को सुप्रीम कोर्ट बहुत बार बार अंडरलाइन कर रहा है, वो अगर इस अदालत की समझ आ चुकी है तो उम्मीद है कि अरविंद केजरीवाल उनतीस तारीख को नहीं तो फिर अगली सुनवाई में बाहर होंगे इस मामले में भी। हमें तो इसमें कोई संदेह लगता नहीं, बाकी फिर भी कुछ कह नहीं सकते कि क्या हो जाए अदालतों में। तो बने रहिए लीगल ऑब्जर्वर के साथ। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें बताइए, अपनी राय से हमें अवगत कराइए, और हमारा प्रयास यदि आपको ठीक लगता हो तो हमें सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। नमस्कार।